Hello everyone, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग कुछ daily uses sentences को देखेंगे, खास तोर पर play से related play का मतलब होता है खेलना, इसका दूसरा मतलब होता है बजाना, इसका और भी मतलब होता है खेल, ना टक, जोगा खेलना sentence देखते हैं I am playing, I am playing, play से playing आया है, यहीं मैं खेल रहा हूँ, I am playing football, यहीं मैं football खेल रहा हूँ, या I am playing cricket, मैं cricket खेल रहा हूँ और I के जगे आप you लगाता है, you का मतलब तुम या आप किसी को कह रहा है, you are playing, you के साथ archives होता है, you are playing, यहीं आप खेल रहे हो, you are playing football, आप football खेल रहे हो, you are playing cricket, आप cricket खेल रहे हो, you are playing music, आप music को क्या कर रहे हो, बजा रहे हो, चला रहे हो कोई ररकी है तो C is playing यहें खेल रही है लरका है तो He is playing यहें जब कोषिए कोशना करते हैं किसी का नाम भी लगा सकते हैं Ram is playing, Rama खेल रहा है Sita is playing, Sita खेल रही है आप अगर कहना चाथे हैं तो I am के बाद नोट लगाईगे और उदर you are के बाट note लगाई है I am not playing यानि मैं नहीं खेल रहा हूँ you are not playing आप या तुम नहीं खेल रहे हो अगर आप एक कहना चाहते हैं मैंने खेल लिया यानि आप खेल चुके हैं तो आप कह सकते हैं I played यानि play में आप ed लगा देजिए जब आप खेल लेते हैं I played O खेल ली है C played तुम खेल ली हो you played फिर आप यह कहना चाहते हैं मैं किर्केट खेलूंगा या मैं खेलूंगा तो आप लगाई है फिर will लगाई है यानि I will play यानि मैं किर्केट खेलूंगा वो खेलेगी, C will play यह वो खेलेगी, C will play football, वो football खेलेगी तो इस तरह से play का use आप अपने sentences में कर सकते हैं उम्मिद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चलने पर नहीं हो तो subscribe जरूर कीजिएगा thanks for watching this video guys see you next video, take care, bye bye